सो गाइस, काफ़ी दिनों के इंतज़ार के बाद nainital bank PO का रिज़ल्ट आउट हो चुका है और टाइटल देख के तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि मैं nainital bank PO में भी फेल हो गया हूँ। सो ये फेल होने का सिलसिला यूँ ही काफ़ी लंबे समय से चलता चला आ रहा है और कोई भी रिज़ल्ट पास नहीं देखने को मिल रहा मेरे को फाइनल। इसका जो एग्ज़ाम हुआ था वो तेरह नवंबर को हुआ था, चालीस सीट्स के लिए हुआ था। काफ़ी उम्मीद थी मुझे कि ये रिज़ल्ट मेरा होगा, अच्छा होगा, लेकिन इसमें भी फाइनली मैं फ़ेल हो गया। मैंने जो इसमें अटैम्प्ट किए थे, एग्ज़ाम हॉल से निकलते ही मैंने इसके अटैम्प्ट्स नोट कर लिए थे। मेरे जो अटैम्प्ट थे वो रीजनिंग में चालीस में से ट्वेंटी एट अटैम्प्ट थे और मैथ्स में चालीस में से पच्चीस अटैम्प्ट थे और जनरल अवेयरनेस में मेरे चालीस में से थर्टी अटैम्प्ट थे, कंप्यूटर में चालीस में बत्तीस अटैम्प्ट थे और इंग्लिश में चालीस में पच्चीस अटैम्प्ट थे। यानी टोटल मेरे वन फोर्टी अटैम्प्ट थे, जिसमें रीजनिंग और मैथ तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ मैं करता हूँ, जो कि मुझे मॉक से पता लग जाता है, मॉक में मेरे सही मार्क्स आते हैं। जीए भी बिल्कुल अच्छी हुई थी, चार पाँच गलत हुए होंगे वो एक अलग चीज़ है। और कंप्यूटर में भी थर्टी टू बहुत अच्छा अटैम्प्ट था और उसमें भी चार पाँच गलत हुए होंगे। इंग्लिश भी लगभग एक्यूरेसी ठीक थी और वन फोर्टी अटैम्प्ट करने के बाद भी मैं फ़ेल हो गया। मुझे समझ में नहीं आया कि मेरे मार्क्स कटे तो कटे कहाँ। काफ़ी उम्मीद थी, इसलिए कभी भी ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि जब उम्मीद टूटती है तो काफ़ी बुरा लगता है। तो चलिए देखते हैं कि मेरा मार्क्स क्या रहा। तो ये रहा मेरा scorecard. इसमें जो बताया गया है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स वन एटीन, एक सौ अट्ठारह पॉइंट सेवन फाइव है और मेरे जो मार्क्स आए हैं वो एक सौ दो पॉइंट पाँच आए हैं। ठीक है, तो मार्क्स कम रह गए हैं यहाँ पर। समझ में नहीं आया कि एक सौ चालीस अटैम्प्ट करने के बाद भी कहाँ कम रह गए। आप लोग बताइएगा कि आपका क्या scorecard रहा। अगर पास हुए हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो अब समझ में नहीं आ रहा है कि इसको कैसे रिज़ल्ट को घर में बताया जाए, समझ में नहीं आ रहा बिल्कुल भी मुझे तो, क्योंकि घर में बताना बहुत ही एक पेनफुल होता है, काफ़ी ज़्यादा दुख होता है कि कैसे बताएं इसको, है ना। ये एक वही समझ सकता है इंसान जो रिज़ल्ट में फ़ेल हो जाता है। बाकी इंसान सिर्फ राय देते रहते हैं, नहीं हो रहा बैंक तो कुछ और कर लो, कुछ और कर लो, प्राइवेट नौकरी कर लो, ये कर लो, वो कर लो, मतलब तरह तरह की एडवाइस देते रहते हैं। उन्होंने खुद कभी भी इस तरीके के एग्ज़ाम नहीं दिए होते लाइफ में, लेकिन एडवाइस देने में वो नंबर वन होते हैं एकदम। अब बिल्कुल भी मेरे दिमाग नहीं काम कर रहा कि मुझे क्या करना चाहिए आगे, मुझे समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि ये बार बार मैं इससे पहले R R B P O mains में फ़ेल हो गया, वहाँ भी हल्के मार्क्स से फ़ेल हो गया मैं, उसमें भी उम्मीद थी काफ़ी कि कुछ हो सकता है मेरा वहाँ, लेकिन R R B P O mains में फ़ेल हो गया, फिर I B P S P O pre में वन मार्क्स से फ़ेल हो गया, फिर अब ये nainital bank में भी फ़ेल हो गया, तो पिछली बार भी ऐसे ही एस बी आई में फ़ेल हो गया था। तो कुछ भी बिल्कुल एकदम समझ में नहीं आ रहा है इस टाइम, एकदम ऐसा लग रहा है कि मैं रह दे करके फिर वहीं पॉइंट पर आ जाता हूँ जहाँ से मैंने स्टार्टिंग की होती है, है ना। फिर से प्री दो, फिर से मेंस दो, फिर यही सब सिलसिला बार बार लगातार चलता चला जा रहा है। तो बिल्कुल एकदम माइंड एकदम डिस्टर्ब हो गया है। आप लोग बताइएगा कि आपका क्या scorecard रहा, कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों। तो देखते हैं अब आगे क्या कर सकते हैं हम। तो फिर मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.